इस video में मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों कि अगर आप भी इलाहाबाद और Indian Bank के ऑफिशियल ऐप IndoASIS app का यूज करते हैं तो दोस्तों आप अपने IndoASIS app में अपने इलाहाबाद और अपने Indian Bank के किसी भी महीने का mini statement कैसे देख सकते हैं, यानी कि आपने कब कब कितने का ट्रांजेक्शन किया या कब कब आपके अकाउंट में कितना डिपॉजिट हुआ, तो ये सारी mini statement किसी भी महीने का कैसे देख सकते हैं IndoASIS app में, इस video में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए ज्यादा समय ना लेते हुए video को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले गाइज, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक कर दीजिएगा। चलिए video को स्टार्ट करते हैं। सो इसके लिए आपको चले जाना है अपने IndoASIS app में। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपना फोर डिजिट का लॉगिन पिन डाल देना है। लॉगिन करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। अब दोस्तों आपको यहाँ अकाउंट पर क्लिक करना है। अकाउंट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ सेविंग अकाउंट पर क्लिक करना है और आपको यहाँ से अपने बैंक अकाउंट नंबर को सिलेक्ट कर देना है। बैंक अकाउंट सेलेक्ट कर देने के बाद यहाँ पर जो है आपके खाते के डिटेल आ जाएंगे और दोस्तों आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा mini statement का, तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर इस साल यानी कि 2021 में आपने जितने का भी ट्रांजैक्शन किया होगा या फिर आप अपने अकाउंट में डिजिट किया होगा तो उसका mini statement आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर आप किसी भी महीने का mini statement देखना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ अकाउंट स्टेटमेंट पर क्लिक कर देना है। दोस्तों क्लिक करने के बाद आप चाहे तो यहाँ लास्ट मंथ पर क्लिक करके आप, आप लास्ट मंथ का स्टेटमेंट देख सकते हैं और अगर आप चाहे तो आप यहाँ थ्री मंथ पर क्लिक करके आप अपने बैंक अकाउंट के लास्ट तीन महीने का स्टेटमेंट देख सकते हैं और आप चाहे तो यहाँ सिक्स मंथ पर क्लिक करके आप अपने बैंक अकाउंट के लास्ट सिक्स महीने का स्टेटमेंट देख सकते हैं। और जब आप यहाँ ईयर पर क्लिक करेंगे तो, तो दोस्तों इस ईयर में आपने जितने का भी ट्रांजैक्शन या फिर डिपॉजिट किया होगा उसका स्टेटमेंट देखने को मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर आप एक निश्चित डेट से लेकर एक निश्चित डेट तक का स्टेटमेंट देखना चाहते हैं तो उसके लिए देखिए आपको यहाँ डेट सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा, स्टार्ट डेट का और एंड डेट का। तो दोस्तों आप जिस भी डेट से लेकर जिस भी डेट तक का स्टेटमेंट देखना चाहते हैं वो डेट आप यहाँ पर डाल दीजिए। एग्जाम्पल के लिए फ्रेंड्स, अगर मुझे नवंबर 2020 से लेकर आज तक का स्टेटमेंट देखना होगा तो हम जो है यहाँ स्टार्ट डेट में डाल देंगे नवंबर 2020। तो आप देख सकते हैं नवंबर 2020 आ चुका है। तो दोस्तों अब हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे एक नवंबर 2020 और उसके बाद हम यहाँ ओके पर क्लिक कर देंगे और उसके बाद दोस्तों हम यहाँ एंड डेट में आज का डेट डाल देंगे यानी कि 15 मार्च। तो यहाँ से मैंने 15 मार्च को सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद ओके पर क्लिक किया और फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर 1 नवंबर 2020 से लेकर 15 मार्च 2021 तक का डेट सिलेक्ट हो चुका है। तो इसी तरीके से आपको जिस डेट से लेकर जिस डेट तक का mini statement देखना हो उतना डेट आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। सेलेक्ट कर देने के बाद ओके पर क्लिक कर देना है। तो उसके बाद उस डेट से लेकर उस डेट तक आपके बैंक अकाउंट का जितना भी स्टेटमेंट हुआ होगा यानी कि जितना भी ट्रांजेक्शन या फिर जितना भी डिपॉजिट हुआ होगा वो सारा स्टेटमेंट यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं नवंबर से लेकर हमारे बैंक अकाउंट से आज तक यानी कि पंद्रह मार्च तक जितना भी जो है ट्रांजेक्शन या फिर डिपॉजिट हुआ है तो उसका स्टेटमेंट यहां पर आ चुका है। तो इस तरीके से आप जो है IndoASIS app में अपने Indian Bank या फिर आप अपने Allahabad Bank के किसी भी महीने या फिर किसी भी ईयर का mini statement देख सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये video आपको पसंद आया होगा। अगर video पसंद आया है इसको लाइक करिए और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।